हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम GIS का बिल e-salary वाली वेबसाइट पे कैसे बनाते हैं। GIS का बिल बनाने के लिए भी हमें मेकर को ही लॉगिन करना पड़ता है। मेकर को लॉगिन करने के बाद अदर बिल, अदर बिल में अदर बिल एंट्री, उसके बाद बिल टाइप सिलेक्ट करें। बिल टाइप में कंटीजेंसी बिल, उसके बाद स्कीम, स्कीम में जिस स्कीम में GIS का हेड होता है हमारा 8011, वो सिलेक्ट करें आप। 8011 में भी जैसे दो हैं, ये एक वोटेड है एक चार्ज्ड है, इसमें हमें वोटेड सिलेक्ट करना है वी वाला। पेमेंट हमारी EPS के थ्रू ही रहेगी इसकी। उसके बाद ऑब्जेक्ट सिलेक्ट करें।
यहाँ पर ऑब्जेक्ट में नो बजट दिखा रहा है, इसका मतलब ये नहीं है कि बजट नहीं है, आपको इसी को सिलेक्ट करना है।
यहाँ पर टोटल अमाउंट एंटर करें। नेट अमाउंट में भी अगर कोई डिडक्शन आपको नहीं करनी है तो सेम ग्रॉस अमाउंट आ जाएगी। उसके बाद बिल नंबर, जो भी आपका टोकन नंबर है वो एंटर करें। Principal अमाउंट में आपको वो अमाउंट एंटर करनी है जितनी डिडक्शन एम्प्लॉई की सैलरी से हुई है, जो भी Principal अमाउंट बनता है उसका। और Interest में जितना उसके ऊपर Interest लगा है वो अपने आप कैलकुलेट कर लेगा। फिर ये जैसे दस दो सौ अठानवे का मेरा अगर टोटल बिल है और उसमें Principal अमाउंट 8000 की है तो अपने आप Interest कैलकुलेट कर लेगा, ये इतना Interest है उसके ऊपर। उसके बाद टू होम पेड में जिसको भी आप पे कर रहे हैं वो एंटर कर दें। पर्टिकुलर्स में आप जो रिमार्क्स देना चाहें वो दे सकते हैं। उसके बाद डिटेल्ड बिल, एडवांस बिल और एडजस्टमेंट बिल का मैं कंटीजेंसी वाले बिल में बता चुका हूँ आपको। तो GIS का डिटेल्ड बिल ही होगा, तो डिटेल्ड बिल पे सिलेक्ट करके और फिर इसको सेव कर दें। उसके बाद जिस एम्प्लॉय की भी आपने पेमेंट करनी है उसको यहाँ से सिलेक्ट करें। नाम सिलेक्ट करने के बाद रिमार्क्स में भी जो आप एंटर करना चाहें कर सकते हैं। उसके बाद सैंक्शन नंबर एंटर करें, सैंक्शन डेट और नेट अमाउंट जो भी आपको पे करनी है, नेट अमाउंट एंटर करने के बाद सेव। तो ये GIS का बिल जनरेट हो जाएगा आपका। GIS की कैलकुलेशन कैसे करते हैं उसके बारे में भी वीडियो जल्दी ही अपलोड करूंगा मैं। फ़िलहाल वीट प्रोक्योरमेंट की वजह से टाइम कम मिल पा रहा है, इसलिए कई वीडियोस बनाने में डिले हो रहा है थोड़ा सा। GIS की कैलकुलेशन भी लोग अलग-अलग तरीके से करते हैं, तो इसके ऊपर जो एक एग्जैक्ट वीडियो है वो कोशिश रहेगी मेरी जल्दी से अपलोड करने की। बाकी जो GIS का बिल हम ऑनलाइन तैयार करते हैं उसका ये प्रोसेस था। अब इस बिल की आपने सैंक्शन अपलोड करनी है और इसको डिजिटल साइन करके ट्रेजरी में भेज देना है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।